कुछ मंदिर हैं जिन पर कब्जा करके उनको तोड़ करके और उन्होंने मस्जिद बनाने का प्रयास किया।
अंधेरा है, बुरी तरीके से अंधेरा है और यहाँ कुछ आगे दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन हम प्रयास करेंगे।
नमस्कार, मैं हूँ श्रुति राग और आप देख रहे हैं भारत एक्सप्रेस उत्तर प्रदेश। मीडिया में मस्जिद के नीचे lakshagrih को बताया जा रहा है। आखिर ये lakshagrih होता क्या है? टीवी सीरियल महाभारत में lakshagrih तो आपको याद ही होगा। लाख का बना वो घर जिसमें कौरव ने पांडवों को जलाकर मारने की साजिश रची थी, लेकिन उस साजिश में बाल बाल बच गए थे पांडव। अब आप सोच रहे होंगे कि lakshagrih की हम बात क्यों कर रहे हैं, 5000 साल पुरानी घटना एक बार फिर सुर्खियों में क्यों है, तो हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं। महाभारत की इस घटना को बताने के लिए अब हम आपको 5000 साल पीछे यानी फ्लैशबैक में लिए चलते हैं। आपको बता दें कि धृतराष्ट्र ने दुर्योधन को युवराज घोषित कर दिया। इधर शकुनी ने पांडव पुत्रों को मारने की साजिश रची। धृतराष्ट्र ने पांडवों को वर्णावत उत्सव में हिस्सा लेने के लिए जाने का आदेश दिया, क्योंकि यही वो जगह थी जहां पांडवों के पिता पांडु हर वर्ष उत्सव में हिस्सा लेने जाते थे। महाराज धृतराष्ट्र के आशीर्वाद के बाद पांडव वर्णावत के लिए निकले, लेकिन इस साजिश का पता विदुर को लग चुका था। उन्होंने अपने विशेष दूत को भेजकर एक सुरंग खुदवाया जहां से निकला जा सके। इधर वर्णावत में lakshagrih तैयार था। lakshagrih इसीलिए कि ये लाख से बना हुआ है, वहीं जिससे चूड़ियां बनती हैं। lakshagrih में आग लगाई गई, लेकिन चाचा विदुर की सूझबूझ की वजह से पांडव सुरंग के जरिए सकुशल वहां से बाहर निकल गए। अब 5000 साल बाद आज भी यूपी के बागपत में वो वर्णावत मौजूद है, जहां lakshagrih वाली साजिश रची गई थी। लेकिन उसी जगह को लेकर वर्तमान में विवाद था। मुस्लिम पक्ष इसे दरगाह और कब्रिस्तान कह रहा था, लेकिन अदालत ने हिंदू पक्ष को इसे देने का फैसला किया। कुल मिलाकर कहें तो हिंदुओं को महाभारत काल की धरोहर पाने में कुल 53 साल लग गए।
lakshagrih की ये वही जगह है जिसे मुस्लिम पक्ष मजार बताता है, मगर हिंदू पक्ष इसे नहीं मानता है। और कोर्ट का जो फैसला आया है हिंदुओं के पक्ष में आया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए शास्त्री जी हैं। शास्त्री जी इस जगह के बारे में बताएंगे। इसके पहले मैं बताऊं आपको कि 108 बीघे का ये पूरा एरिया है जिसको लेकर के आ, आ, पूरा ये lakshagrih का एरिया है। और खास करके ये जो गुंबद दिखाई दे रहे हैं इसको आप इसी को लेकर के विवाद है जिसको मुस्लिम पक्ष लगातार अपना बताता है और ये भी बताता है कि बगल में कब्रिस्तान है। लेकिन आ, हम शास्त्री जी से जानना चाहते हैं कि शास्त्री जी ये जो जगह है इसको लेकर के विवाद है, मैं कैमरामैन से कहूँगा कि इधर दिखाएं कि आप बताइए कि ये क्या है।
मेरा नाम देवेंद्र शास्त्री, मैं यहीं पर सहायक अध्यापक हूँ। ये हिंदू पक्ष जो कहता है कि ये मंदिर है, वास्तव में ये मंदिर है। आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, सबसे पहले तो इसके बनाने की जो लाल बलुआ पत्थर है जो राजस्थान से लाया गया था, महाभारत काल के पश्चात इसे एक व्यक्ति ने बनाया था जो व्यापारी था। ठीक है, दूसरा आप देख सकते हैं कि किसी भी, क्योंकि इस मुस्लिम धर्म वाले जो था बुत परस्ती को नहीं मानते, अर्थात मूर्ति पूजा को नहीं मानते हैं। मूर्ति पूजा को नहीं मानते तो उनकी मस्जिदों में कहीं भी घंटा इत्यादि लटकने का कोई कुंदा नहीं होता। इसमें कुंदा आप देख रहे हैं, इसमें ये कुंदा है, इससे साबित होता है कि ये मंदिर है। दूसरा आप ये कोने में जो देख रहे हैं देवी देवताओं की जो मूर्तियाँ इन्होंने मिटा दी गई उपद्रवी तत्वों के द्वारा, मुस्लिम पक्ष के द्वारा, ये सब जो था देवी देवताओं की मूर्तियाँ यहाँ पर हुआ करती थी। चौथा, यहाँ पर जितने भी ये खंबे हैं, स्तंभ हैं, इन पर सब पर ओम लिखा हुआ था। ये जो गोल स्ट्रक्चर है इनमें ओम लिखा हुआ था, इनको भी इन्होंने मिटा दिया गया है। और चौथा, इन्होंने यहाँ पर छोटी ईंटों से दीवारें की हुई है। ये छोटी ईंटें मुस्लिम काल की हैं, जबकि ये प्राचीन काल में मंदिर हुआ करता था और इसी के पास में बगल में कुआं है, क्योंकि हिंदू मान्यताओं के अनुसार
देखिए, मैं अपने दर्शकों को जरूर बताऊंगा कि ये जो जगह है, जैसा कि आपने बताया कि मैं आपको पहले सबसे पहले हुकुम जी ये देखिए कि यहाँ पर ये जो गुंबद है इसके ठीक ऊपर ओम लिखा हुआ था जिसको मिटा दिया गया है। उसके ऊपर भी अगर आप जाएंगे तो एक चौखट है जिसमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि उसमें देवी देवताओं की तस्वीर थी, लेकिन उसको भी मिटा दिया गया है। यानी यहाँ पर लगातार जो मेन आकृति थी, जो मेन मंदिर था, उसको उसके साथ छेड़छाड़ मुस्लिम पक्ष द्वारा किया गया। और हर थोड़ी दूर पर ये दिखाई दे रहा है साफ-साफ कि वहां पर देवी देवताओं की तस्वीरें हैं और जो आकृति है, जो, जो, जो निशान बने हैं, जो कलाकृति है वो हिंदुओं की है। और ठीक ऊपर अगर आप कहेंगे तो कुंडा जो बता रहे हैं कि कुंडा है, वो भी इसका सबूत है कि कभी भी मुस्लिमों के मस्जिद में इस तरीके के गुंबद में कुंडा नहीं लगता है, लेकिन इसमें है। शास्त्री जी बताइए कि आखिर किस आधार पर, आखिर किस आधार पर जो है मुस्लिम पक्ष इसको दावा कर रहा था?
मुस्लिम पक्ष मानता था कि यहाँ पर कोई शेख बदरुद्दीन है, उनकी मजार है, उन्होंने यहाँ पर रह कर के इबादत की थी, जबकि वो बदलू सिंह नाम के एक व्यक्ति थे जो व्यापारी थे, उन्होंने ही इस मंदिर का निर्माण किया। और यहीं पास में जो था एक कुआं है, कुएं की स्थापना की। हिंदू हिंदू मान्यताओं के अनुसार सबसे पहले प्रकृति की पूजा होती है और प्रकृति की पूजा में भी पांच तत्वों की पूजा होती है, जिसमें जो था पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। और जल की पूजा सबसे प्रथम होती है, तो जल के लिए उन्होंने कुएं की स्थापना की, कुएं को बनवाया और कुएं को बनवा कर ही इस मंदिर में यहाँ पर ये शिवलिंग था जिसको मिटा दिया गया है। ये बीच की जो आकृति स्ट्रक्चर है, इसे हवन करने का हवन कुंड भी कह सकते हैं, वो स्ट्रक्चर यहाँ पर था। तो ये सब इन के आधार पर ही ये साबित होता है कि ये हिंदू मंदिर था और हिंदू मंदिर है और lakshagriha की भूमि है, जिसे दुर्योधन ने पांडवों को मारने के लिए एक लाख का घर बनवाया था, जिसमें लाख और आपका जो था घास फूस और कत्था, इस प्रकार की ऐसी वस्तुओं के द्वारा निर्माण कराया गया जिससे बहुत जल्दी से अग्नि वो पकड़ लें। परंतु महामंत्री विदुर के कुशल नेतृत्व के द्वारा, कुशल मंत्री के संचालन के द्वारा उन्होंने एक उसका निर्माण कराया सुरंग का। और जब युधिष्ठिर यहाँ पर आने लगे तो युधिष्ठिर से और दुर्योधन से सभी पांडवों से और कौरवों से प्रश्न किया कि अगर वन में आग लग जाए तो कौन सुरक्षित रहता है। तो उन्होंने कहा कि दुर्योधन इस प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाए। फिर युधिष्ठिर से पूछा, युधिष्ठिर ने कहा कि चूहा सुरक्षित रहता है। तो इसलिए जब वो यहाँ पर लाक्षागृह में आए तो उसमें केवल एक ही मार्ग था आने का और जाने का। तो उन्होंने देखा तो तब उसके पश्चात में वो समझ गए कि कुछ ना कुछ दुर्योधन का षड्यंत्र है, परंतु महामंत्री विदुर के सु संकल्प के द्वारा, उनकी योजना के द्वारा वो सुरंग के माध्यम से बच करके यहाँ के निकल गए।
मतलब यहाँ पर मैं दर्शकों से बताऊंगा कि यहाँ का एक एक कण, एक एक भूमि, एक एक चिन्ह, सब कुछ ये साबित करता है कि ये लाक्षागृह महाभारत काल का, यानी 5000 पुरानी संस्कृति यहाँ पर साफ साफ अब भी दिखाई देती है। इसके बावजूद भी मुस्लिम पक्ष अगर इसके लिए दावा करता है तो कहीं ना कहीं कोई शरारत तो है।
बिल्कुल शरारत है। ये मुस्लिमों का इतिहास रहा है कि जहाँ पर भी हिंदू देवी देवताओं का या हिंदू संस्कृति का विकास हुआ है वहाँ पर उन्होंने उस पर कब्जा करने की कोशिश किया है। चाहे वो अयोध्या का राम मंदिर रहा हो, चाहे वो ज्ञानवापी मंदिर रहा हो, चाहे आपका कृष्ण का भी मंदिर मथुरा में रहा हो। तो ऐसे ऐसे देश में लगभग 500 कुछ मंदिर हैं जिन पर कब्जा करके उनको तोड़ करके उसके स्ट्रक्चर पर उन्होंने मस्जिद बनाने का प्रयास किया। जबकि लाक्षागृह ये पुनः से रहा है। लाक्षागृह आप भारतीय आर्मी के अगर नक्शा मैप उसमें डिपार्टमेंट में देखेंगे तो नक्शे में भी ये लाक्षागृह है।
और यही नहीं, पुरातत्व विभाग के जगह जगह बोर्ड लगे हैं जिस पर साफ साफ इसको लाक्षागृह के रूप में भी अंकित किया गया है।
बिल्कुल आई ए एस I जैसा आपने बताया कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय पुरातत्व विभाग ने भी यहाँ पर दो बार खुदाई की। अभी पिछले दिनों 2018 में खुदाई की, तो खुदाई के पश्चात उन्होंने पाया कि एक तो मानव का कंकाल जो 3000 वर्ष पुराना है, जबकि मुस्लिम पक्ष का जो धर्म है, मुस्लिम मत है, वो केवल उसको 1400 वर्ष हुए हैं। दूसरा मानव का कंकाल मिला वो 3000 वर्ष पुराना, एक तांबे के बर्तन भी मिले हैं, मृदभांड जो मिट्टी के बर्तन है वो मिले हैं, और एक रथ की आकृति का भी ऐसा कुछ मिला है, और एक तलवार भी मिली है। पास में ही सिनौली है, वहाँ पर भी रथ मिला था और एक मुकुट भी मिला है। तो इन सबको, और दूसरा मिट्टी जो भी है वो मिट्टी जली हुई होती है, मिट्टी का भी आप सैंपल लेंगे या दूसरा का भी सैंपल लेंगे तो सबसे यही साबित होता है कि ये अग्नि आग लगी हुई मिट्टी है, और इसके आधार पर भी ये लाक्षागृह साबित होता है। और lakshagriha.
तो देखिए, ये लाक्षागृह की वो तस्वीर जिसको आप साफ साफ देख सकते हैं कि मंदिर की आकृति है, मंदिर के चिन्ह हैं, मंदिर के तस्वीरें हैं और देवी देवताओं की तस्वीरें अंकित हैं और साफ साफ यहाँ पर दिखाई दे सकता है। और आप ये भी देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर छेड़छाड़ किया गया है इन, इस इमारत के साथ। और इस इमारत को छेड़छाड़ के बावजूद भी जो दस्तावेज मिले, जो चीज़ें मिली, जो चिन्ह मिले, जो प्रतिमाएं मिली, वो साफ साफ साबित करती थी कि ये हिंदू प्रतीक स्थल है, हिंदू धर्म स्थल है, न कि कोई समाधि स्थल है।
आपको बताते चले कि महाभारत कालीन लाक्षागृह और दरगाह के विवाद में अदालत ने फैसला हिंदू पक्ष में सुनाया है। अदालत ने प्राचीन टीले को लाक्षागृह माना है। कोर्ट ने एएसआई की रिपोर्ट और राजस्व रिकॉर्ड में उल्लेखित शिव मंदिर व लाखा मंडप के साक्ष्यों को फैसले के आधार को मानते हुए प्राचीन टीले पर दरगाह और कब्रिस्तान के दावे को खारिज कर दिया, क्योंकि हिंदू पक्ष का दावा काफी ठोस था। आपको बता दें कि महाभारत काल के विवाद क्यों था। यहाँ के कण-कण में सबूत, दरों दीवारों पर हिंदू मंदिर होने का प्रमाण, फिर मुस्लिम पक्ष क्यों कह रहे थे इस पर दावा। आपको बता दें कि महाभारत काल का वो सुरंग अभी भी मौजूद है। लाक्षागृह में आग लगने के बाद ये वही सुरंग है जिससे पांडव सुरक्षित निकले थे और दुर्योधन को ये पता चला था कि वो मारे गए। आखिर वो सुरंग आखिर अब कैसा दिखता है, आइए आपको बताते हैं।
तो आइए हम आपको सुरंग दिखाते हैं जिससे पांडव बाहर निकले थे। ये देखिए सुरंग का एक हिस्सा जिसमें हम आपको दिखाएंगे कि हालांकि इसकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं है और इसमें जो है आ, खास करके जो अभी ये जो इसका किनारा है वो तो ईंट से बने हुए हैं, लेकिन अंदर जो है वो मिट्टी है और ये थोड़ा सा हाइट में कम ज़रूर है। मैं आपको दिखाऊंगा कि ये हालांकि चारों तरफ ये सुरंग बहुत लंबी है, लगभग ढाई किलोमीटर की सुरंग है, नौ दरवाजे हैं। फिर भी मैं आपको आज चाहता हूं कि यहाँ से आप देख पाएँ पूरा सुरंग। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो अंदर आएंगे। क्या लाइट इसमें, हालांकि अंधेरा है, बुरी तरीके से अंधेरा है और यहाँ कुछ आगे दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन हम प्रयास करेंगे कि इसके आगे की तस्वीर भी हम आपको जरूर दिखाएं। सुरंग से घुसने के थोड़ी देर बाद ही जो है इसमें एक घुमाव आ गया है, एक ऐसा घुमाव जिसमें घुप अंधेरा है। और मैं अपने दर्शकों को जरूर दिखाना चाहता हूं कि पहली बार आप इस पूरे सुरंग को देख सकते हैं, एक्सक्लूसिव देख सकते हैं। और आप अगर इसकी बनावट देखेंगे तो थोड़े दूर आने के बाद इसमें एक बड़ा घुमाव आ गया, फिर इसके बाद थोड़ा और घुमाव आ गया, और जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे और ज़्यादा घुमावदार होता जा रहा है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा अंधेरा है और अगर आप दीवारों की बात करें तो ये मिट्टी का बना है और कुछ निशान जरूर इस पर हैं इन दीवारों पर, जिसको आप देख सकते हैं। कुछ मकड़ी के जाले आप देख सकते हैं। यहाँ देखिए एक मकड़ी का जाला भी है और कुछ इस तरीके के स्पॉट है जो थोड़ा गड्ढा है और मैं अब उस सुरंग में हूँ जिस सुरंग में पांडव बाहर निकले थे, और ये बहुत कठिन है इस सुरंग में रह पाना, क्योंकि थोड़े घुटन भी हो रही है, थोड़ी ऐसी सिचुएशन है यहाँ पर जहाँ पर आप सांस लेने में आपको दिक्कत होगी। लेकिन फिलहाल ये है कि ये हम आपको दिखा रहे हैं कि हिंदू पक्ष की जीत के बाद इस सुरंग की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, दर्शकों को जानना चाहिए और इसीलिए भारत एक्सप्रेस इस सुरंग में है ताकि पता लगे कि इस पौराणिक कथा का महत्व क्या है, इस पौराणिक कथा की असलियत क्या है। क्या साक्ष्य ये कह रहे हैं कि यहाँ पर सब चीज़ें वही हैं जो लोगों को पता है। तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर जो है, मैं आपको बताऊं, ये, ये कुछ एक इस तरीके की आकृति है, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा दिखाने के लिए कि जहाँ पर एक ऐसा लग रहा है कि कुछ रखने के लिए बनाया गया है और इस तरीके की आकृति सुरंग में है। और इसके मेरे ठीक पीछे भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी इसी तरीके की एक आकृति है और ये जगह-जगह बने हुए हैं। और इसके पीछे अगर हम जाते हैं कि देखिए, मैं एक चीज़ और भी बताऊं कि यहाँ पर खड़ा हो, नहीं हो सकते आप, थोड़ा सा यहाँ के यहाँ पे हाइट है, लेकिन इसके बाद फिर वही जगह कम हो जाती है। और एक, एक और बात, जब उस कहानी के बारे में आपको समझाऊं तो हुआ क्या था, हुआ ये था कि हालांकि यहाँ पे दिक्कत है, थोड़े बोलने में परेशानी हो रही है क्योंकि घुटन ज़्यादा है, लेकिन उस कहानी का ये सबसे बड़ा दस्तावेज है, सबसे बड़ी हकीकत है। और ये साक्ष्य बताते हैं कि पांडवों की कहानी कोई सिर्फ पौराणिक कहानी नहीं है, कोई कल्पना नहीं है, एक हकीकत है जिसमें सीधे-सीधे ये दिखाई दे रहा है कि जो कथाएं कहती हैं वो यहाँ पर मूर्त रूप में परिलक्षित होता है, दिखाई देता है। भारत एक्सप्रेस सुरंग के उस आखिरी छोर पर है जिसको, जिसमें दो रास्ते यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। मैं अपना कैमरामैन से कहूँगा, थोड़ी मुश्किल तो है लेकिन दिखाएंगे कि एक रास्ता इधर से जा रहा है, एक रास्ता इधर से जा रहा है और ये दोनों रास्ते बाद में जा कर के एक ही साथ मिल जा रहे हैं। और आप देखिए तो अंडे के आकार की एक सुरंग हो गई है और ये जो दोनों रास्ते हैं जिसके सहारे पांडव निकले थे वो बाहर जाकर के एक हो रहे हैं। और यहाँ पर अगर मैं खड़ा होता हूँ तो आप देखिए कि यहाँ इस तरीके से खड़ा हो सकते हैं, इतना से ज़्यादा आप खड़ा नहीं हो सकते क्योंकि आपका सर टकरा जाएगा। तो ये वो सुरंग, ये वो ऐतिहासिक सुरंग जिसको आप भारत एक्सप्रेस के कैमरे पर देख रहे हैं। और जो कोर्ट का फैसला है, जो कोर्ट का फैसला हुआ आया है, हिंदू पक्ष की जीत हुई है और कोर्ट ने माना है कि यहाँ पर लाक्षागृह था, ये जगह जो है कोई कब्रिस्तान नहीं थी, ये जगह कोई मुस्लिमों की नहीं थी, कोई दरगाह नहीं था, कोई मस्जिद नहीं थी। और यही वजह है कि इसको इन्हीं सबूतों के आधार पर, इन्हीं साक्ष्यों के आधार पर इसको जो है लाक्षागृह करार दिया गया। और ये बताया गया कि जो पांडवकालीन जो 5000 साल पुरानी सभ्यता थी, जो संस्कृति थी, उसका ये जीता जागता प्रतिरूप है।
समय हम सुरंग में हैं और सुरंग से हम बाहर निकलने के प्रयास में हैं और ये हालांकि बहुत मुश्किल है। मेरे साथी कुलदीप भी हैं। कुलदीप, ये बताओ कि इसका क्या इतिहास है? आप यहाँ के लोकल किंवदंती को जानते हैं, कथाओं को जानते हैं, इसका क्या?
जी बिल्कुल, बता दूं आपको कि जिस तरह से यहाँ पर lakshagriha बनाया गया था और एक साजिश रची गई थी कौरवों द्वारा पांडवों का वध करने के लिए, लेकिन ये आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये सुरंग बनाई गई है। बहुत छोटा रास्ता है और इसी सुरंग के रास्ते से जो पांडव थे वो पांडव बाहर निकले थे। चंदायन गांव पड़ता है एक बरनावा क्षेत्र में ही चंदायन गांव है और चंदायन गांव के बाहर जंगल में नदी के पास ये निकली थी। और ये अभी भी जो सुरंग निकलती है बाहर, ये तो नदी के पास ही निकलती है, जहाँ संगम एक जो होता है नदियों का, उन दोनों संगम के बीच में वो संगम है यहाँ पर बीच है।
वो संगम है यहाँ पर। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है कि यहाँ पर भी संगम है और ये जो नदी है आ, ये ठीक इसी सुरंग के बगल में है और जो चुनैन गांव बता रहे हैं यहाँ से कुछ किलोमीटर दूर है, जहाँ से इस सुरंग से निकल करके पांडव निकल गए थे। तो आज भारत एक्सप्रेस दिखा रहा है आपको वो सुरंग जो पांडवकालीन सुरंग थी, जो महाभारतकालीन सुरंग थी, जिसमें दुर्योधन के षड्यंत्र से बच करके विदुर की नीति से पांडवों की जान बच गई थी। और इस सुरंग को देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जो कहानी है इस सुरंग पे कुछ यहाँ पर अंकित भी लिखा, ऐसा लग रहा है कि कुछ इस पे महाभारत कालीन कुछ लिखा हुआ है।
महाभारत कालीन लिखा।
अगर मैं कैमरामैन से कहूँ दिखाएंगे तो यहाँ कुछ लिखा जरूर हुआ है, हालांकि इसको पढ़ पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन कुछ ना कुछ यहाँ अंकित है। यहाँ देखिए कि यहाँ पर भी कुछ लिखा हुआ है, आ, कुछ ना कोई ना कोई प्रतिलिपि है जो एक शास्त्र के तौर पर हिंदू पक्ष लगातार प्रेषित करता रहा है। और मैं अब कहूँगा कि इसको फिर मैं बाहर निकलता हूँ इस सुरंग से। तो ये जो सुरंग है ये बहुत अद्भुत है और उस दौर में जब सुरंग बनी थी, जब आ, जब पूरा का पूरा षड्यंत्र कौरवों द्वारा हो रहा था पांडवों के खिलाफ, और विदुर ने एक, विदुर को पता था कि जो lakshagriha है उसमें पांडवों को मारने की दुर्योधन साजिश रच रहा है, और इसी साजिश को बेनकाब करके उन्होंने एक ऐसा सुरंग खुदवाया, एक ऐसे सुरंग के जरिए पांडवों को बाहर निकलने का रास्ता बताया जिससे उनकी जान बच गई। तो बागपत का ये इलाका इस सुरंग के लिए पूरे आसपास के क्षेत्र में फेमस है। और अगर मैं यहाँ से निकल के आपको बताऊं तो अब हम सुरंग से बाहर निकल गए हैं। ये काफ़ी लंबी सुरंग है और जिसमें मैंने बताया जैसा कि दो रास्ते हैं और रास्ता आखिरकार जा कर के बंद हो जाता है। इसके आसपास देखें पेड़ पौधे और काफ़ी हरियाली है और यहीं पास में एक नदी भी है जो बहती है। तो ये जो इमारत है, ये जो ये जो सुरंग है वो जाहिर सी बात है कि पांडवकालीन इतिहास को परिभाषित करती है, उसका दस्तावेज है एक तरीके से, उसको सबूत के तौर पर पेश करती है। और ये बताइए, आप ही बताओ कि यहाँ पर एक नदी भी है, उसका क्या महत्व?
दाईं ओर हिंडन नदी है, यहाँ दाईं ओर हिंडन नदी है और बाईं ओर कृष्णा नदी है और दोनों ही नदियों का यहाँ पर संगम होता है, इसलिए इस स्थान को भी पवित्र स्थान इसको माना जाता है।
जी। तो अच्छा, ये जो आसपास के लोग हैं वो क्या यहाँ पर आते हैं?
हाँ, यहाँ पर आसपास ही नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, बाहर जो अलग स्टेट है उनसे भी लोग यहाँ पर आते हैं और दर्शन करते हैं। यहाँ पर संस्कृत विद्यालय है, यहाँ यहाँ पर बच्चे भी वहाँ के जो हैं वो शिक्षा ग्रहण करते हैं।
तो ये जो सुरंग है, जो भारत एक्सप्रेस के दर्शकों ने देखा कि किस तरीके से हम अंदर गए और अंदर जा करके इस पूरे सुरंग को दिखाया। और सुरंग के अंदर कच्ची दीवारें हैं, हालांकि कुछ दीवारों पर लिखा हुआ है जिसको हम पढ़ नहीं पाए। और यही वो दस्तावेज है, यही वो सबूत है जिसको बहुत महत्वपूर्ण माना गया। मेरे पीछे सुरंग का एक दूसरा हिस्सा है जिसको आप देख सकते हैं कि कैसे ये सुरंग है। और इन सुरंग के अंदर जाना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि यहाँ बताया गया है कि सांप और तमाम बिच्छू जैसे बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, इसलिए इसमें जाने के लिए मना किया गया है। लेकिन ये जो सुरंग है इसका दूसरा पार्ट है, जो पहले वाले हमने सुरंग दिखाया, इसके ठीक पीछे मैं कैमरामैन से कहूँगा दिखाने के लिए कि वो जो पीछे सुरंग है पीछे, तो वो और इसके बीच लगभग एक दूरी है, क्योंकि इसको काट दिया मुगलों ने और इसको एक तरीके से नष्ट करने की कोशिश की गई और जिसके चलते इसमें एक इसको काट करके एक जगह बना दिया गया। और यही वजह है कि सुरंग एक दूसरे को हालांकि जोड़ती हुई दिखाई देती है, मगर अभी फ़िलहाल जिस तरीके से सुरंग दिखाई दे रही है, एक बड़ी सुरंग है और उसके बाद वो दूसरी सुरंग है जिसमें फ़िलहाल ये कह सकते हैं कि वो कुछ लंबी नहीं है, लेकिन इसी को कनेक्ट करती थी।
फिलहाल महाभारत कालीन इस धरोहर में संस्कृत विद्यालय चल रहा है, जहां बच्चे पढ़ रहे हैं। यहाँ पढ़ने वाले बच्चों को कई तरह की शिक्षाएं दी जाती हैं। ये जगह भले ही महाभारत काल का हो, लेकिन यहाँ से कई ऋषि मुनि भी जुड़े हैं।
तो पूर्व काल में श्रृंग ऋषि थे, उनका एक विद्यालय था और उनके तीन शिष्य मुख्य थे, एक महानंद मुनि थे, एक लोमस ऋषि, एक कुत्री मुनि। तो कुत्री मुनि को शाप दिया था इन्होंने, जिस कारण से इनको दोबारा जन्म लेना पड़ा। तो उन्होंने कहा कि ये लाक्षागृह उनके शिष्य महानंद थे, तो उस शरीर से वो बोलते थे, एक ही शरीर से दो आवाज आती थी, एक प्रश्न करने की, एक उत्तर देने की। तो महानंद मुनि एक शरीर से प्रश्न कर रहे हैं और श्रृंग ऋषि का उत्तर दे रहे हैं। तो महानंद जी ने प्रश्न किया, पहला इतिहास उन्होंने लाक्षागृह का दिया जब यहाँ वो पहली बार आए।
सन सत्तावन के करीब। तो उस समय महानंद जी ने प्रश्न किया कि गुरुजी आप हमारे स्थान पर गए थे, ये वही स्थान है लाक्षागृह जहाँ को जलाने के लिए बनाया था पांडवों को। और इससे पहले जो है यहाँ व्यास ऋषि का आश्रम था, ये गुरुकुल था, उसमें काफ़ी बच्चे पढ़ते थे। उसके बाद फिर आचार्य द्रोण का विश्वविद्यालय बनाया गया, जिसमें कई हज़ार विद्यार्थी पढ़ते थे। धनुर्वेद का विश्वविद्यालय संसार का था यहाँ। फिर बाद में जो है घटनाएं घटी तो यहाँ जो है भीम और घटोत्कच की प्रयोगशाला भी रही, जिसमें लगभग सोलह उपग्रह छोड़े गए थे, जो आज भी चंद्रमा के ऊपरी कक्ष में है। और फिर बाद में ये परीक्षित का न्यायालय रहा और लाक्षागृह तो था ही ये, पांडवों को जलाने के लिए बनाया था।
थोड़ा लाक्षागृह के बारे में बताइए।
तो लाक्षागृह जो है पांडवों को जलाने के लिए बनाया था स्थान। दुर्योधन और शकुनी की ये चाल थी कि पांडवों को भस्म करना है, नष्ट करना है, ईर्ष्या करते थे वो उनसे, तो वो उनको जलाने के लिए लाक्षागृह बनाया था। तो ये इसमें जो है सात लगभग घी, सन, चर्बी, लाख एक पदार्थ होता है, सब लगा करके तैयार किया गया था। जो ज्वलनशील पदार्थ होते हैं उनको इसमें लगाया गया था। उसमें आग लगी तो सब भस्म हो गए थे। वो पांडव जो है सुरक्षित एक सुरंग के माध्यम से निकल गए थे, जो आज सुरंग है वो आज भी है, तो जिसका आप सब देखेंगे, ये इतिहास है यहाँ का।
महाभारत कालीन 5000 साल पुरानी इस धरोहर को फिर से हिंदू पक्ष को दे दिया गया है। ये जगह अदालत के फैसले के बाद अचानक सुर्खियों में आया। बहुत लोग तो ये भी नहीं जानते कि लाक्षागृह होता क्या है। तो हम आपको बता दें कि ये वो घर था जिसे लाख और जलने वाले सामानों से मनाया गया था। इसको इस तरह से तैयार किया गया था कि आग लगने के बाद उसमें कोई भी इंसान बच ना पाए, लेकिन दुर्योधन की वो साजिश नाकाम हो गई। लाक्षागृह तो जलकर खत्म हो गई, लेकिन सुरंग जिससे पांडव निकले थे आज भी मौजूद है। बागपत के वरणावत से भारत एक्सप्रेस संवाददाता देवनाथ की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए भारत एक्सप्रेस उत्तर प्रदेश।